सभापति के बोलने के अंदाज पर उन्होंने टिप्पणी की। सभापति के बोलने का अंदाज सही नहीं, जया ने कहा। कलाकार हूं, मुझे टोन समझ आती है। तीखी बहस के बाद विपक्ष ने वॉकआउट किया। सोनिया गांधी ने jaya bachchan का समर्थन किया है। और आप ये देखिए, जहां Jagdeep Dhankhar उन्होंने jaya bachchan को उनको बोलने के लिए नाम जैसे ही लिया, जया अमिताभ बच्चन, और उसके बाद jaya bachchan इस बार खड़ी हुई और इस बार उन्होंने नाम को लेकर नाराजगी नहीं जताई, बल्कि उन्होंने इस बात को लेकर नाराजगी जताई है कि सर आपकी जो टोन है वो ठीक नहीं है। उन्होंने इस बात का भी जिक्र किया कि मैं कलाकार हूं और लंबे समय से कला के क्षेत्र में हूं और मुझे बहुत अच्छे से टोन समझ में आती है, सर आपकी जो टोन है वो सही नहीं है। ये कहकर उन्होंने जैसे ही अपनी बात आगे बोलना शुरू किया, जो सभापति है वो नाराज हो गए और उन्होंने jaya bachchan को शांत रहने के लिए कह दिया।
सर, मैं जया अमिताभ बच्चन ये बोलना चाहती हूँ,
काफी उन्होंने नाराजगी व्यक्त की और एक बार आप भी सुनिए इस दौरान क्या कुछ हुआ।
मैं कलाकार हूँ, बॉडी लैंग्वेज समझती हूँ, एक्सप्रेशन समझती हूँ, और सर मुझे माफ करिएगा मगर आपका टोन जो है is not accept. We are colleagues, sir. You may be sitting on the chair.
मैं Jaya ji, Jaya ji, Jaya ji, take your seat.
And I remember when I went to school.
Jaya ji, take your seat, take your seat, take your seat, take your seat.
Sir, मैं जया अमिताभ बच्चन ये बोलना चाहती हूँ, मैं कलाकार हूँ, बॉडी लैंग्वेज समझती हूँ, एक्सप्रेशन समझती हूँ, और सर मुझे माफ करिएगा मगर आपका टोन जो है is not accept. We are colleagues, sir. You may be sitting on the chair.
मैं Jaya ji, Jaya ji, Jaya ji, take your seat.
And I remember when I went to school.
Jaya ji, take your seat, take your seat, take your seat, take your seat. Jaya, one second, honorable members, honorable members, honorable me- no, बैठिए बैठिए बैठिए, honorable members, बैठिए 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 बैठिए, I know how to deal with it. बैठिए। Jaya ji, you have earned a great reputation. You have earned a great reputation. You know, an actor is subject to the director. You have not seen what I see from here. Every day, I don't want to repeat. I don't want schooling. I am a person who has gone out of the way And you say, my tone? No, no, no seat given to you. No, you don't have floor now. No. Enough of it. Enough of it. No, enough of it. You can't have it. You may be anybody. You may be a celebrity. You have to understand the decorum. No, nothing doing, nothing. No, no, not at all. I will not bear it. You, th- one second, one second, one second. Please, please sit down. Please take your seat.
तो देखिए किस तरीके से जो संसद है वहां पर तीखी बातचीत हुई है, थोड़ा हंगामा भी हुआ, विपक्ष ने वॉकआउट कर दिया और यहां पर Sonia Gandhi भी jaya bachchan का समर्थन करती हुई नजर आई हैं।
No, no. Never carry an impression that only you build reputations.
तो वहीं केंद्रीय मंत्री Shivraj Singh Chouhan ने कहा कि वो बारह बार विधानसभा और lok sabha में जीत कर आए हैं, लेकिन विपक्ष का इस तरह का अमर्यादित बयान उन्होंने कभी नहीं देखा।
मैं या तो विधानसभा में या lok sabha में आया हूं, लेकिन अपने जीवन में मैंने प्रतिपक्ष का ऐसा अमर्यादित, अशोभनीय व्यवहार कभी नहीं देखा। आज मन व्यथित वेदना से भरा हुआ है। ये केवल आसंदी का अपमान नहीं है, ये देश के लोकतांत्रिक मूल्यों का अपमान है, ये लोकतंत्र का अपमान है, ये संविधान का अपमान है। और गैर जिम्मेदार प्रतिपक्ष आज ये सिद्ध हो गया है कि देश को अराजकता में झोंकने का प्रयास कर रहा है। माननीय सभापति महोदय, हम लोग उत्तर के लिए आते हैं तो केवल प्रश्नकर्ता का जवाब नहीं देते, हम वो जवाब जनता के लिए भी देते हैं। लेकिन आज प्रश्नकाल में ये जो व्यवहार किया है, सचमुच में इसका दूसरा कोई उदाहरण नहीं मिलता। और जैसा कि आदरणीय सदन के नेता ने कहा है, इसके लिए प्रतिपक्ष को माफी मांगनी चाहिए। उन्हें सारे सदन को शर्मसार किया है, देश को शर्मसार किया है।
तो वहीं जे पी नड्डा ने कहा कि विपक्ष का व्यवहार अशोभनीय और गैर जिम्मेदाराना है, विपक्ष देश को कमजोर करना चाहता है।
तो मुझे संशय होता है, हमें जब विपक्ष की आवाज दिखती है तो मुझे यह संशय होता है कि वह राष्ट्रीय पार्टियां, वह प्रादेशिक पार्टियां, क्या उनका एजेंडा देश को कमजोर करने का बन गया है? और आज जिस तरीके का जो आपने कहा टॉप ब्रास, वह इस बात को इंगित करता है कि सारी लीडरशिप इस बात से सहमत है कि वह किसी भी कारण से हाउस न चले, इसके लिए वो प्रेरित होती है। जो आज का व्यवहार है, मुझे लगता है कि उनको इसके लिए माफी मांगनी चाहिए। और और सदन की मर्यादा, सदन की गरिमा, जिसके बारे में वो बार बार दोहराई देते रहे हैं यहां बैठ करके, उसको उनको आचरण में लाना चाहिए। वक्त आ गया है आचरण में लाने का। और मैं इतना ही कहूंगा कि इस घटना की जहां मैं निंदा करता हूं, वहीं उनको माफी मांगने की बात भी कहता हूं।